दोस्तो आज हम आपको ताज महल से भी सुन्दर मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जी हाँ दोस्तो आपने आज तक ताज महल से सुन्दर कोई महल या किला नहीं देखा होगा लेकिन आज हम आपको ताज महल से भी सुन्दर मंदिर दिखाने जा रहे हैं जिसका निर्मान 112 सालों से हो रहा है इस मंदिर को बनाने में चार पीड़ी गुजर गई है यह दुनिया का एक मत्र ऐसा मंदिर होगा जो कई तत्यों में ताज मैल को भी पीछे छोड़ रहा होगा ताया जा रहा है कि इस मंदिर में अभी तक 400 करोड़ का खर्चा आ चुका है लेकिन अभी तक इस मंदिर का निर्मान पुरा नहीं हुआ है रादस्वामी के नुसार पहले गुरू पुरान धानी महराज की समादी और मंदिर ताज मैल के सामने द्याल भाग में ही बनाया जा रहा है विश्व में इस विचार धारा का पलन करने वाले 2 करोड़ से बियदिक लोग है मंदिर और समादी स्तल ताज की हीतर है बावन को वोकीने उपर बना हुआ है करीब 50 से 60 फिट गहराई तक पथरों को जमेन के अंदर डाला गया है और उनके उपर पिलर लगाया गया है इन पिलरों के उपर बन रहे गुमंदों को इस तरह बनाया जा रहा है कि बुकम्प्रिया तुफान का शरेन पर ने पड़े मंदिर का निमान 1904 में शुरू हुआ था अब तक 112 साल बीच चुके हैं अब इस ये बन कर पुरा होने में 10 साल ओर लग सकते हैं मंदिर के नक्षा करीब 100 साल पहले इटले की एक कमपनी ने बनाया था नक्षे में हर एक चीज तै की गई है जैसे किस जगए कौन सा पेड़ लगेगा 112 साल से करीब 200 मजदूर लगातार इस मंदिर को बना रहे हैं अब मजदूरों की चोथे पेड़ियां काम कर रही है यहां आने वाले स्विधालों से कोई दान भी नहीं लिया जाता पदा दिकारियों ने स्विकार किया है की करीब 7 करोड रुपए सालाना खर्चो रहे हैं अब तक करीब 400 करोड रुपए खर्चो चुके हैं इसे बनाने में किसी तरह की सरकारी अगैर सरकारी मदद नहीं ले गई है सिर्फ रादा स्वामी मत के अनुयाई ही अपने पैसे से इसका निर्मान करवा रहे हैं